Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Block Diagram Reduction से रिलेटेड numerical प्रॉब्लम करेंगे, जिसमें कि ये सपोज क्वेश्चन दिया हुआ है और आपको कहा जा रहा है कि इसको Reduction करके ट्रांसफर फंक्शन की वैल्यू फाइंड करिए। तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास ये जब diagram आएगा तो लास्ट वीडियो में जो कि ऑलरेडी Block Reduction के लिए हम लोगों ने ऑलरेडी बेसिक चीज़ें जो है उसमें डिस्कस की थी, मैं ऊपर Link डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं, और उनको अप्लाई करते हुए हमें यहाँ पे काम करना है। तो देखिए, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ये दोनों जो हैं ब्लॉक्स आपके कैस्केड में लगे हैं, तो कैस्केड में लगे हैं तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो देखें तो आप नेक्स्ट जो हमारा diagram बना हुआ है इसमें ये दोनों block क्या हो गए हैं, मल्टीप्लाई होकर उनकी जगह पे एक block रिप्लेस कर दिया गया है। अब उसके बाद अगर हम देखें इस सेक्शन को, ये वाला जो हिस्सा है इतना, ये हमारा जो है नेगेटिव फीडबैक system का है, जिसमें हम लोग ऑलरेडी क्या करते थे, यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि यहाँ का जो वैल्यू है block है उसकी वैल्यू कितनी है, वन है। तो इसको देखते हुए हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर ये हमारा G है तो इसका जो transfer function, overall transfer function होता है वो क्या होता है, G upon one plus G into H, यानी कि एच, एच की वैल्यू कितनी है वन, तो यहाँ पे आ जाएगा वन। तो अगर उसको हम मल्टीप्लाई करें तो देखिए क्या हो जाएगा, one upon R two into C two into S divided by one plus R two C two into S. तो उसको सॉल्व करेंगे तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये diagram हमारे पास बन गया। अब हम इसमें क्या सोच सकते हैं, हमें कुछ ऐसा अरेंजमेंट करना पड़ेगा जिससे कि फिर से कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट बन जाए। तो उसके लिए क्या किया गया है, ये देखिए, ये हमारा टेक ऑफ पॉइंट है, इसको हम इस block के आगे ले जाएंगे। तो इस block के आगे ले जाएंगे तो उसके लिए हमें देखिए क्या करना होता है, ये ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, तो वहाँ आप जाकर देख सकते हैं। उसमें हमें करना क्या होगा, इस जो फीडबैक लगा हुआ है यहाँ पे नेगेटिव, अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये वाला जो ऑप्शन है, यहाँ का जो वैल्यू है, अगर ये मान लीजिए आर वन एस है तो यही आना चाहिए। लेकिन जब हम इस पॉइंट को, टेक ऑफ पॉइंट को यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, यहाँ कनेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली ये आर एस से इतना मल्टीप्लाई हो जाएगा। लेकिन हमको तो ऐसा नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए कि जो इसका आउटपुट हो यहाँ पे जो नेगेटिव फीडबैक में आए वो यही वैल्यू होनी चाहिए। तो इसलिए हमें इससे डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पे। तो इसलिए यहाँ जो block लगाया गया है उससे क्या किया गया है, इससे डिवाइड किया गया है। तो वन अपॉन पूरी ये वैल्यू करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, ऊपर चली जाएगी और हमें ये वैल्यू मिलेगा one plus R two into C two into S. तो ये diagram बन गया। अब यहाँ पे फिर से ये कैस्केड में आ गया, ये कैस्केड में आ गया तो हम इसे फिर से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने पे हमें ये वैल्यू मिल जाएगी।
उसके बाद आप देखें तो ये अगेन इतना हिस्सा जो है, ये वाला हिस्सा, ये वाले हिस्से को अगर आप ध्यान से देखें तो ये अगेन आपका क्या है, नेगेटिव फीडबैक system है। ये बस ये वैल्यू बात अलग है कि यहाँ पे ऊपर की तरफ से यहाँ नेगेटिव फीडबैक लगा दिया गया है। तो इस तरीके से हमें ये मिल जाएगा। फिर अगेन हम जैसे हमने यहाँ के लिए इसके लिए वैल्यू लिखी थी वैसे ही हम यहाँ पर भी कर देंगे। तो क्या होगा, ये पूरी वैल्यू इंटू वन अपॉन क्या हो जाएगा, one plus this into this. ये वैल्यू हमारी ऐसे लगेगी कि G upon one plus G into H, यहाँ पे जी की वैल्यू ये है, ये जी है आपका और ये क्या है आपका एच है। तो जब इनको हम सॉल्व करेंगे यहाँ वैल्यू पुट करके तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। अब एक बार ये मिल गई तो ये दोनों कैसे हैं आपके, कैस्केड में है। तो ये कैस्केड में आप इनको आपस में जोड़ दीजिए और जैसे ही जोड़ेंगे हमें फिर से क्या होगा, जोड़ने का मतलब है कैस्केड में करते हैं तो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। ये जी वन है, ये जी टू है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये वैल्यू हमें मिल जाएगी। अगेन आप देखें तो अब ये नया diagram हमारा इस तरीके से बन के आ जाएगा, Block Diagram. अब अब कंटिन्यूअसली जो है रिड्यूस होता जा रहा है। अगेन आप देखिए तो ये क्या है, नेगेटिव फीडबैक system है। ये पूरा हिस्सा क्या है, नेगेटिव फीडबैक system है। तो इसमें जिसमें ये क्या है हमारा जी है और ये वैल्यू क्या है हमारी एच है। तो अगेन हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, G upon one plus G into H. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे हमें ये पूरी ओवरऑल वैल्यू मिल जाएगी और यहाँ आउटपुट है, ये इनपुट है। तो ट्रांसफर फंक्शन जो होता है वो क्या होता है, आउटपुट अपॉन इनपुट। तो हम इसको डिवाइड करेंगे, ये पूरी वैल्यू हमें मिल जाएगी। नेक्स्ट एक और numerical ले लेते हैं जिसमें इन्होंने कहा है कि C S upon R S निकालना है। तो सी एस क्या है आपका, ये आउटपुट है, आर एस का मतलब क्या है, ये आपका इनपुट है। यानी कि अगेन आपको ट्रांसफर फंक्शन निकालना है, output upon input. Block diagram ये दिया गया है। अब Block Diagram में देखिए तो हम यहाँ पर ये जो अरेंजमेंट है इतना हिस्सा, इसमें अगर इस टेक ऑफ पॉइंट को आगे या पीछे हम कर दें, किसी एक तरफ ले जाएं, तो डेफिनेटली जो हम इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अभी क्या होगा, हमने क्या किया है, इसमें इस टेक ऑफ पॉइंट को आगे ले गए हैं। तो जब आगे ले जाएंगे तो डेफिनेटली यहाँ से हमको जो भी आउटपुट मिल रहा था, जब हम यहाँ आगे ले जाएंगे तो यहाँ जी थ्री भी इसमें मल्टीप्लाई होगा। तो हमें क्या करना होगा, इसके जो फीडबैक लगा हुआ है इसमें हमें जी जी थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया है, जी थ्री से डिवाइड कर दिया। अब ये इतना हिस्सा जो है आपका क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसका ओवरऑल वैल्यू कितनी आ गई, G two into G three आ गया। अब जब इतना कर लेंगे आप तो अब इसको आप सोचें, ये, ये इतना हिस्सा ये क्या है आपका, अगेन हम इसको भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं one upon G plus into H, G upon one plus G into H. ये फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे जी की वैल्यू है G one into G two और एच की वैल्यू है एच टू। तो यहाँ पे हमें अगेन उसकी जगह पे ओवरऑल वैल्यू मिल जाएगी। अब आप देखिए तो ये जो जी वन है और ये पूरी वैल्यू, ये दोनों कैसे हो गए, कैस्केड में हो गए। तो कैस्केड में हो गए तो इन दोनों को हम क्या कर सकते हैं, बड़े आराम से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करेंगे हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। अब ये मिलने के बाद अगेन आप देखिए यहाँ पर क्या है, क्लोज Loop system है नेगेटिव फीडबैक के साथ में। तो हम अगेन यहाँ नेगेटिव फीडबैक वाला जो फॉर्मूला अभी ऊपर लगाया है, G upon one plus G into H, जहाँ पे जी की वैल्यू है G one G two G three upon one plus G one G two into H two, और एच की वैल्यू क्या है, H one upon G three. तो इसको सॉल्व करेंगे, हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पर एक जो है फीडबैक और लगा हुआ है, ये diagram बनेगा। अब यहाँ पर जी की वैल्यू ये हो जाएगी और एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे एच की वैल्यू कुछ नहीं दिया है यानी कि वन, जो यहाँ पे सी एस है वही एग्जैक्टली यहाँ पे फीडबैक में चला जा रहा है। तो अगेन आप यही फॉर्मूला लगाएंगे और आपको रिजल्टेंट ये वैल्यू मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि बड़ा आसान सा है, किसी भी Block Diagram को हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं Block Diagram Reduction technique से। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर channel पर नए हैं तो channel को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।